इजराइल रक्षा बलों ने रविवार को कहा कि उसने लेबनानी शिया आंदोलन Hezbollah के प्रिवेंटिव सिक्योरिटी यूनिट के कमांडर नबील कौक को मार गिराया है। आईडीएफ ने एक बयान में कहा कि कल आईडीएफ ने आतंकवादी नबील कौक को मार गिराया, जो Hezbollah की प्रिवेंटिव सिक्योरिटी यूनिट के कमांडर और केंद्रीय परिषद का सदस्य था। ईरान के सर्वोच्च नेता आयतुल्लाह अली खामेनेई ने कहा कि नसरल्लाह की मौत का बदला लिया जाएगा। फिलहाल खामेनेई को सुरक्षित स्थान पर भेज दिया गया है। बयान में कहा गया है कि कौक आंदोलन के शीर्ष कमांडरों के करीब था और इसराइल तथा उसके नागरिकों के खिलाफ Hezbollah के अभियान को बढ़ावा देने में लगा हुआ था। आईडीएफ ने भी कहा कि ऑपरेशन देश की सुरक्षा के लिए खतरा बनने वाले आतंकवादी तत्वों के खिलाफ किया गया है। Hezbollah ने फिलहाल आईडीएफ के दावे पर कोई आधिकारिक प्रतिक्रिया नहीं दी है। इसराइल डिफेंस फोर्स के मुताबिक अब तक Hezbollah की टॉप बीस कमांडर मारे जा चुके हैं। यह टॉप लीडरशिप का कुल पंचानवे प्रतिशत है। आईडीएफ ने जिन कमांडरों को ढेर किया है उनमें air force chief Mohammad Hussain Sarour, operation head Ibrahim Aqil, commander Fawad Shukr, दक्षिणी मोर्चे का कमांडर अली कराकी, मिसाइल फोर्स का हेड इब्राहिम कुबैसी प्रमुख हैं। इजरायली बमबारी में ईरान समर्थित Hezbollah नेता Hassan Nasrallah की मौत के बाद चीन ने रविवार को संबंधित पक्षों, खासकर इसराइल से पश्चिम एशिया में संघर्ष को अनियंत्रित होने से रोकने के लिए तनाव घटाने के वास्ते तुरंत कार्रवाई करने का आह्वान किया। चीन के विदेश मंत्रालय के एक बयान में कहा गया है कि चीन इस घटना पर करीबी नजर रख रहा है और क्षेत्र में तनाव बढ़ने से काफी चिंतित है। इसके अलावा चीन ने भी एक सलाह जारी करके अपने नागरिकों से संघर्ष तेज होने के कारण लेबनान की यात्रा न करने के लिए कहा है। विदेश मंत्रालय के बयान में कहा गया है कि चीन लेबनान की संप्रभुता और सुरक्षा के उल्लंघन का विरोध करता है, निर्दोष नागरिकों के खिलाफ किसी भी कार्रवाई का विरोध और निंदा करता है और ऐसे में किसी भी कदम का विरोध करता है जो शत्रुता को बढ़ावा देता है और क्षेत्रीय तनाव को भी बढ़ावा देता है।